Hello everyone, welcome to my YouTube channel English Literature Zone. आज के वीडियो का हम लोग का टॉपिक है look back in anger, जो कि John Osborne की काफ़ी फेमस काफ़ी फेमस प्ले है। तो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो जो है काफ़ी इजी लैंग्वेज में होगा। वीडियो के थ्रू अगर आपका हेल्प होता है, वीडियो आपके सिलेबस का है, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा। तो वीडियो शुरू करते हैं। So far as Look Back in Anger is concern, मतलब जहां तक look back in anger का संबंध है, it is a realistic play या एक रियलिस्टिक वास्तविक प्ले है, written by a great English playwright, जिसको कि एक महान इंग्लिश नाटककार के द्वारा लिखा गया जिनका नाम है John Osborne. It is a three act play, या एक तीन एक्ट का प्ले था, and one of most famous play of the modern English literature, और मॉडर्न English लिटरेचर का one of the famous play है, मतलब बहुत ज्यादा प्रसिद्धि मिली है इस प्ले को। It is written in 1955, इसको लिखा गया था 1955 में इन इंग्लैंड, इंग्लैंड में, and first performed in Royal Court Theatre, और पहली बार जो परफॉर्म किया गया इसको रॉयल कोर्ट थिएटर नाम की जगह पे परफॉर्म किया गया, क्योंकि प्ले है, नाटक है। इन 1956, 1955 में लिखा गया, परफॉर्म किया गया 1956 में। उसके बाद है पब्लिश्ड इन 1957, और 1957 में इसको पब्लिश किया गया। The play is based on poet's own relationship, जो प्ले है पोएट के खुद के रिलेशनशिप पे बेस्ड है विथ his wife, मतलब अपनी वाइफ के साथ। Whole play moves around a major character, पूरा प्ले जो एक मेजर कैरेक्टर, मेन कैरेक्टर है उसके चारों ओर घूमता है, नेम्ड जिमी पॉटर, जिसका नाम है जिमी पॉटर। ए फ्रस्ट्रेटेड, एक फ्रस्ट्रेटेड एंग्री यंग मैन रहता है, जो कि मतलब गुस्सा वाला भी रहता है और काफी ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड रहता है। ए फेमस अमेरिकन प्ले राइट, एक फेमस अमेरिकन नाटककार Arthur Miller calls the play, play के बारे में कहते हैं the only modern English play that he can see, मतलब पहला, मतलब एक ही प्ले था जो आर्थर मिलर जो अपने लाइफ में देखे हुए थे। उसके बाद है John Russell Taylor calls the play, John Russell Taylor play के बारे में कहते हैं the beginning of the revolution in the British theatre, कि मतलब ये प्ले को देखने के बाद बताते हैं क्या कि ये यहाँ पे क्या हुआ, बिगिनिंग हुआ, फिर से आरंभ हुआ रिवॉल्यूशन, एक क्रांति हुई शुरू ब्रिटिश थिएटर में, ठीक है। फिर आगे है the play starts with Jimmy, play जो शुरू होती है जिमी से शुरू होती है, and Alison Porter, Jimmy and Alison Porter से शुरू होती है, as they attempt to navigate class conflict, वो लोग कोशिश करते हैं कि वो अपने क्लास कन्फ्लिक्ट, मतलब जो क्लास वाला जो संघर्ष है, अपर क्लास लोअर क्लास वाला संघर्ष मिटाकर मिटा सके, and deal with a deteriorating marriage in 1950s England, और कोशिश करते हैं कि मतलब वो अपने मैरिज, जो मैरिज मतलब जो शादी खराब हो रहा है उसको बचा सके, ठीक है, बिगड़ती हुई शादी को बचा सके अपने वो क्लास वाला मतलब डिफरेंस हटा के। और ये किस टाइम का सीन है, 1950s का इंग्लैंड में, मतलब 1950 के टाइम इंग्लैंड में यह कहानी मतलब वहीं की है। Alison comes from a traditional upper class background, Alison जो है एक अपर क्लास बैकग्राउंड से आती है, पारंपरिक मतलब जो पैसे वाले बैकग्राउंड होते हैं ना उससे बिलोंग करती है। Jimmy comes from a working class, और जिमी जो एक वर्किंग क्लास से बिलोंग करता है, दोनों हस्बैंड वाइफ है।
Though he is highly educated, हालांकि वह बहुत ज्यादा एजुकेटेड है। कौन? Jimmy. The couple live with Cliff Levish, एक क्लिफ लेविश नाम के इंसान के साथ रहते हैं ये लोग। And affable working class man, ये भी एक एफेबल मतलब काफी अच्छा इंसान है, इन, इन दोनों का फ्रेंड है, वो भी वर्किंग क्लास का मैन है। And Jimmy is long time friend, और जिमी का काफी लंबे टाइम से फ्रेंड है ये, कौन? क्लिफ लेविश। फिर story begins on a Sunday. Story जो है मेन स्टोरी एक संडे से शुरू होती है, Sunday morning. In the apartment, apartment में एलिसन आयरन्स क्लॉथ्स, एलिसन कपड़े को आयरन कर रही थी। While Cliff and Jimmy read the newspaper, जबकि क्लिफ और जिमी क्या कर रहे थे? न्यूज़पेपर पढ़ रहे थे। जिमी थिंक्स, जिमी सोचता है that suffering is the only way to experience true human emotion. कि जिमी का मतलब सोचना है, कहना है, मानना है कि जो सफरिंग है ना, मतलब कष्ट है, वो मतलब ह्यूमन इमोशन को एक्सप्रेस करने का, मतलब एक्सपीरियंस करने का, ह्यूमन मतलब मानवता को, मनुष्य जाति में होने का मतलब एक ही तरीका है। And that Ellison and his wife wife and other upper class people are therefore less alive than he is. और वो सोचते हैं कि मतलब वो जो एलिसन है, उसकी खुद की वाइफ और जो अपर क्लास के लोग हैं, मतलब पैसे वाले, उन सब वो सब है ना इस चीज को फील नहीं कर सकते हैं क्या कि जो सफरिंग है, क्योंकि वो लोगों के लाइफ में कष्ट नहीं आता है, मतलब वो लोग हर सिचुएशन से डील नहीं करते, इसलिए इसका मानना है कि मतलब अपर क्लास के लोग या उसकी वाइफ ये सब चीज़ों को नहीं समझ सकते, इसलिए वो इन सब चीज़ों को ज़्यादा समझता है, इसलिए वो क्या ज़्यादा लाइव है। फिर आगे Jimmy insults her wife, Jimmy अपनी वाइफ की इंसल्ट करता है एंड कंप्लेन्स दैट, और कंप्लेन करते हुए कहता है that all women are out to destroy man, की सारी जो औरतें आई हुई है ना वो सिर्फ इंसान को, मैन को बर्बाद करने आई हुई है, ये सब बोलता है। Cliff attempting to cheer Jimmy up, अब क्लिफ सोचता है कि कैसे जिमी का मूड ठीक किया जाए, क्योंकि क्लिफ भी इन लोग के साथ ही रहता था। Begins to banter and rough house with his friend, और वो शुरू कर देता है, मजाक करना शुरू कर देता है दोनों, मतलब जिम क्लिफ उसका मूड चेंज करने के लिए। The two fall against Alison ironing board, दोनों जो मजाक कर रहे हैं तो दोनों गिर जाते हैं। एलिसन जो कपड़ा आयरन कर रही थी ना क्लॉथ्स में, उसके बोर्ड के अगेंस्ट गिर जाते हैं। एंड हर आर्म्स बर्न, और उसका जो मतलब हाथ है एलिसन का आर्म, वो बर्न यानी जल जाता है। जिमी अपोलोजाइजेस, जिमी माफी मांगता है, but she yells at him to leave, लेकिन वो उसको चिल्ला के बोलती है, जाने के लिए बोलती है, मतलब कहीं ना कहीं उसको गुस्सा आ गया है, उसका हाथ जल गया इन दोनों की वजह से। लीव्स एंड ही एग्जिस्ट, और वो चला जाता है, जिम्मी चला जाता है। क्लिफ हेल्प्स एलिसन, ये जो क्लिफ है एलिसन की हेल्प करता है, ट्रीट द बर्न, उस बर्न को थोड़ा ट्रीट मतलब दवा लगा, दवाई लगाने में मदद करता है। And she reveals to him, और वह उसको बताती है क्लिफ को, Alison, that she is pregnant, कि वह प्रेग्नेंट है विद जिमीज चाइल्ड, जिमी के बच्चे की माँ बनने वाली है, ये बताती है। She hasn't told Jimmy yet, वो अभी तक ये बात जिमी को भी नहीं बताई थी, because she is afraid, क्योंकि वह डरी हुई थी, कहीं ना कहीं इसका हस्बैंड पहले से इसको ताना मार रहा है कि तुम देखी नहीं हो सफरिंग क्या होता है ये वो, और अभी इसको लग रहा है कि अभी हम बता देंगे तो मेरा हस्बैंड और फ्रस्ट्रेटेड हो जाएगा, गुस्सा करेगा। क्लिफ कंफर्ट्स एलिसन, क्लिफ है जो जिमी का फ्रेंड, वो एलिसन को कंफर्ट यानी यकीन दिलाता है।
That tells her या बताता है दैट जिमी लव्स हर, कि जिमी उसको प्यार करता है, ये चीज उसको कंफर्म कराता है। ही किसेज हर, उसके बाद वह क्या करता है, उसको किस करता है, ठीक है, क्लिफ करता है एलिसन को किस, मतलब अपने फ्रेंड की वाइफ को kiss. Jimmy enters while they are kissing, और जिमी तभी प्रवेश कर जाता है, मतलब जब वे लोग एक दूसरे को किस कर रहे होते तो जिमी प्रवेश कर जाता है, बट डजेंट रिएक्ट, ये लोग लेकिन जिमी जो है रिएक्ट नहीं करता, क्योंकि जिमी को कहीं ना कहीं पता है कि मतलब उस टाइम ये सब चीज नॉर्मल था, उसको पता है कि ऐसा कुछ नहीं है, मेरे नॉर्मल फ्रेंड है ये लोग, तो इस टाइम जिमी रिएक्ट नहीं करता है। सून आफ्टर, कुछ समय बाद, Cliff leaves to get some cigarette, Cliff वहां से चला जाता है कुछ सिगरेट लाने के लिए, ठीक है। बट व्हेन क्लिफ रिटर्न्स, लेकिन जब क्लिफ रिटर्न आता है, ही सेज that, वह कहता है कि Helena Charles one of Alison upper class friend, Helena Charles नाम की एक लड़की है जो कि एलिसन की अपर क्लास मतलब पैसे वाली बैकग्राउंड मतलब फैमिली वाले से एक फ्रेंड है, इज ऑन द फोन, वो फोन पे है, मतलब उसका फोन आया हुआ है। Jimmy's mood immediately darken, Jimmy का जो है मूड काफी खराब होता है क्योंकि नो डाउट ये पैसे वाले इंसान से थोड़ा नफरत करता था, चिढ़ता था। व्हेन एलिसन सेज दैट, जब एलिसन कहती है Helena wants to stay with them, कि हेलेना उसके साथ आके रहना चाहती है, जिमी एक्सप्लोड्स, जिमी पूरा मतलब एकदम गुस्सा हो जाता है, ठीक है, आग बबूला हो जाता है गुस्से से। He says he wishes that Alison would have a baby, तो वो कहता है क्या कि मैं मतलब चाहता हूँ, मैं मतलब मेरी इच्छा है कि तुमको एक बेबी हो एलिसन को, दैट वुड डाई, जो कि जिसकी की मृत्यु हो जाए या मरा हुआ हो, so that she would experience true suffering, ताकि उसको मतलब फील हो पाए, उसके बाद वो फील कर पाएगी कि सफरिंग क्या होता है। ये बात खुद उसका हस्बैंड अपनी वाइफ के लिए बोलता है, ठीक है, मतलब जिमी किसके लिए बोलता है, एलिसन के लिए। अब आगे Helena arrives at Alison's apartment, उस एलिसन्स के जो अपार्टमेंट में ये लोग पहुंच, हेलेना पहुंचती है। Both of them sharing the womanly duties, both of them यानी हेलेना और एलिसन दोनों यहाँ पे वुमेनली ड्यूटीज मतलब घर का काम एक दूसरे से मतलब बांट के मिलके कर रही है। Alison tells Helena about her married life, Alison अपने मैरिड लाइफ के बारे में हेलेना को बताती है। देन हेलेना आस्क, उसके बाद हेलेना पूछती है वाई दे गॉट मैरिड, कि वो उसने शादी क्यों की। एलिसन सेज, एलिसन कहती है because her mother and father dis disapproved Jimmy, क्योंकि उसके मदर और पिता मतलब माता पिता जो डिसअप्रूव्ड अस्वीकार कर दिए थे जिमी को। That made Jimmy want to marry her no matter what, जिस वजह से जिमी पूरा मतलब उस टाइम भी रिएक्ट कर गया था और चाहता था किसी भी मतलब चाहे कोई भी हो कोई भी रीजन हो बस हमको शादी करना है, ठीक है, कि उन्हें कहीं ना कहीं ये मतलब थोड़ा अपर क्लास वाले लोगों से चिढ़ता था, तो इस टाइम बस इसी वजह से ये लोग यहाँ पे शादी कर लेते हैं। Jimmy and Cliff come to eat, अब यहाँ पे जिमी और क्लिफ खाने के लिए आते हैं। व्हेन ही हियर्स, जब वह सुनता है that Helena and Alison are going to church together, कि हेलेना और एलिसन टुगेदर एक साथ चर्च जा रही है। लेटर दैट, उसके बाद जिमी ऑल्सो बिकम्स कन्विंस्ड, ये जिमी इस चीज के लिए कन्विंस हो जाता है, मान जाता है that Helena is out to take Alison away, कि हेलेना जो आई है ना वो एलिशन को उससे दूर करने के लिए आई है। जिमी के मन में ये चीज आ जाता है। ही इंसल्ट्स एलिशन, वह एलिशन की फिर से इंसल्ट करता है, मतलब अपनी वाइफ की। Jimmy asks to Helena, Jimmy Helena से एक पूछता है, she has ever watch someone die, क्या उसने कभी किसी को मरते हुए देखा है। He tells the story of watching his father die, वो अपने पिता की मृत्यु के बारे में बताता है कि कैसे वो अपने पिता की मृत्यु को देखा था, मरते हुए उनको देखा था। When he was ten years old, जब वह दस ही साल का था। आफ्टर डेट, उसके बाद Jimmy leaves to get the telephone, उसके बाद जिमी मतलब टेलीफोन लेने के लिए वहां से चला जाता है। वाइल ही इज गॉन, जब वे लोग चले जाते हैं, Helena tells Alison, Helena Alison को बताती है दैट कि she had sent a message to her father, कि वह उसके पिता को मैसेज भेजती है, asking him to come pick Alison up, कि मतलब हेलेना क्या करती है, एलिशन के पिता को मैसेज भेज देती है कि आइए और एलिशन को यहाँ से ले जाइए, क्योंकि कहीं ना कहीं इसको मतलब अच्छा नहीं लग रहा है इस स्थिति देख के एलिशन का, क्या बात बात पे जिमी है जो है इस पे चिढ़ जाता है। Now Alison's father comes to take his daughter, अब एलिशन, एलिशन, एलिशन के पिता उसके अपनी बेटी को लेने आते हैं। She says goodbye to Cliff, Cliff को गुड बाय कहती है। Helena stay behind because she has a work meeting, Helena वहीं रुक जाती है क्योंकि उसका कहीं ना कहीं वर्क मीटिंग है। Alison and his father leaves, अब यहाँ से एलिशन और उसके पिता चले जाते हैं। When Jimmy comes back, फिर से जब जिमी वापस आता है, Helena gives him a letter, Helena उसको एक लेटर देती है that Alison wrote for him, जो कि एलिशन लिखी थी उसके लिए। हेलेना टेल्स हिम, हेलेना उसको बताती है that Alison is going to have a baby, कि एलिशन को एक बेबी होने वाला है। ही सेज, वह कहता है that he is not happy with this news, कि वह इस न्यूज को सुन के कुछ खुश नहीं है, क्योंकि उसकी वाइफ उसको छोड़ के चली गई थी। तो जिमी रिएक्ट करता है कि हमको कोई खुशी नहीं है, हमको कोई लेना देना नहीं है इस बात से। एंड इंसल्ट्स हेलेना, और हेलेना का इंसल्ट करना शुरू कर देता है। हु स्लैप्स हिम, जो कि उसको क्या करती है, उसी टाइम थप्पड़ मार देती है। ठीक है, हेलेना क्या करती है, जिमी को थप्पड़ मार देती है। देन हेलेना, उसके बाद हेलेना किसेज हिम पैशनेटली, और उसको पैशनेटली किस करने लगती है हेलेना जिमी को। फिर आगे आफ्टर फ्यू मंथ्स लेटर, कुछ समय बाद, looking very similar to the beginning of act, मतलब बिगिनिंग जो शुरू वाला एक्ट था सेम वैसा ही सिचुएशन आ जाता है, except that it is now Helena, क्योंकि यहाँ मतलब बस यहाँ पे एक चीज अलग था कि यहाँ पे हेलेना थी हु इज आयरनिंग, जो कि आयरन कर रही थी, मतलब सेम चीज रिपीट होता है। ठीक है, जो फर्स्ट एक्ट में देखे थे कि हम लोग एलिशन आयरन कर रही थी कपड़े में, तो यहाँ पे हेलेना आयरन कर रही है। Jimmy and Cliff discuss newspaper articles, और जिमी और क्लिफ मिलकर डिस्कस कर रहे हैं न्यूज़पेपर के आर्टिकल को, जो कि हम लोग का शुरू का सीन था। They rough house and Cliff dirt dirties his shirts, वे लोग फिर से मजाक करते हैं और इसी में क्लिफ अपना Cliff dirties his shirt, Cliff उसके शर्ट को गंदा कर देता है, जिमी के शर्ट को। Helena leaves to clean it, Helena वहां से उसको मतलब शर्ट को साफ करने के लिए चली जाती है। And then Cliff tells Jimmy, उसके बाद क्लिफ जो है जिमी को बोलता है दैट इज मूविंग आउट, कि वह मतलब जा रहा है, मतलब वहां दोनों को छोड़ के जा रहा था Jimmy. Helena comes back with shirt, अब हेलेना मतलब जो शर्ट को साफ करने गई शर्ट के साथ आती है एंड टेल्स जिमी, और जिमी को कहती है दैट शी लव्स हिम, कि वह उसे पसंद करती है। And, and he ask her desperately और वह मतलब जिमी, वह ही यानी जिमी उससे पूछता है टू नेवर लीव हिम, कि उसको छोड़ के कभी मत जाना, क्योंकि अभी क्लिफ जो है जिमी का फ्रेंड उसको छोड़ के चला गया है। Then Alison appear at the door, और तभी क्या होता है एलिसन डोर पे अपीयर हो जाती है, मतलब जिमी की पहली वाइफ डोर पे आ जाती है। लुकिंग शिक एंड डिसेबल्ड, मतलब वो मतलब काफी बीमार दिख रही थी और मतलब लाचार, मतलब बहुत मतलब दिख रही थी कि काफी ज्यादा निराश है। अब आ गया इन द नेक्स्ट, अब अगला सीन में क्या होता है, Alison tells Helena, Helena Alison जो हेलेना को बताती है that she is not angry with her, कि वह उससे गुस्सा नहीं है। एलिसन मतलब एलिसन बताती है हेलेना को कि हम तुमसे गुस्सा नहीं है। And she is and is not trying to break up the new couple, और वह बोलती है कि हम ये भी नहीं चाहते कि मतलब हम तुम्हारे तुम लोग का जो न्यू कपल बना है, मतलब जो एलिसन मतलब हेलेना और जिमी जो मतलब क्लोज आए दूसरे को, ये भी ना खराब हो, ये चीज क्लियर करती है एलिसन हेलेना को। हेलेना हाउएवर सेज, हेलेना यहाँ पे कहती है that Alison presence has remind her, कि एलिसन का जो एलिसन की जो मौजूदगी है उसको याद दिलाती है that what she is doing is wrong, क्योंकि वह जो भी की या जो भी कर रही है वो सब गलत है, ठीक है। Alison has also had a miscarriage, Alison का भी क्या होता है, एक मिसकैरेज हो जाता है, मतलब जो जिमी बोला था कि तुम्हारा बच्चा मर जाएगा तो वो पता चलेगा क्या होता है सफरिंग, तो सेम एलिसन के साथ होता है। Helena calls calls Jimmy, Helena Jimmy को बुलाती है एंड टेल्स हिम, और उसको बताती है दैट शी इज लिविंग, की वह जा रही है, एंड she lives, और वह चली जाती है, ठीक है। फिर आगे एलिसन अपोलाइजेस, एलिसन माफी मांगती है एंड टेल्स जिमी, और जिमी को बताती है that the loss of their child, कि उनके बच्चे का जो मृत्यु हो गई, has made her understand the death depth of emotion, तो उसको इमोशन की गहराई समझ में आ गई उसके बच्चे की जो मृत्यु हो गई। And he wanted her to have all this time and collapse at her feet, मतलब वो बताती है कि तुम जो हमेशा से चाहते थे कि मैं समझ पाऊँ कि क्या होता है फीलिंग्स, इमोशन, सफरिंग, मैं वो समझ चुकी हूँ, मेरे बच्चे की जब मृत्यु हो गई तो ये चीज़ उसको समझ में आ गई थी कहीं ना कहीं जो मतलब एलिसन जो जिमी चाहता था वो सच हो गया, वो चाहता था कि इसको मतलब एक बार पता चले कि सफरिंग क्या होता है, और कोलैप्स एट हर फिट, वो अपने पैर पे गिर जाती है ये सब बताते हुए, ठीक है। आगे है Jimmy can't bear to see her this way, Jimmy उसको इस तरीके से नहीं देख सकता था, एंड हग्स हर, और उसको क्या करता है, हग कर लेता है, मतलब गले लगा लेता है। दस एट द एंड, इस प्रकार एंड में ऑफ द प्ले, प्ले के Alison and Jimmy comes back together, ये दोनों फिर से वापस साथ आ जाते हैं। The couple decide to repair their marriage, और दोनों कपल डिसाइड करते हैं कि वे लोग अपनी अब शादीशुदा जिंदगी को ठीक कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे वीडियो खत्म होता है, नोट्स खत्म होता है। वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होता है तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो को कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।